हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आप लोगों का एग्जाम 20 अगस्त को होने वाला है, जो कि अब ऑफलाइन मोड में करवाया जाएगा। तो आज की हमारी क्लास रहने वाली है child development & pedagogy की। यहाँ से आप लोगों को तीन से चार क्वेश्चन आपकी शिफ्ट में देखने को मिल सकते हैं। तो जितने भी लोग इस समय क्लास में जुड़ चुके हैं, सभी लोग सेशन को पूरा देखिएगा। सेशन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर चैनल से नए जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आपके सामने पहला क्वेश्चन है, अधोगामी सिद्धांत को निम्नलिखित में से किस उदाहरण में दर्शाया गया है? तो फटाफट सभी लोग क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर देने की कोशिश कीजिए और आंसर सही देने की कोशिश करिएगा। लिखा है, अधोगामी सिद्धांत को निम्नलिखित में से किस उदाहरण में दर्शाया गया है? पहला है आपके सामने, शिशु अपनी बाहों के इस्तेमाल से पहले दृष्टि विकसित करते हैं। दूसरा है, शिशु संज्ञानात्मक क्षमता विकसित करते हैं और फिर भाषा सीखते हैं। तीसरा है, शिशु पहले धड़ और फिर अपने हाथ और पैर हिलाना सीखते हैं। जबकि चौथा है, शिशु बुदबुदाने से पहले किलकना सीखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन के लिए सभी लोगों को आंसर करना है, क्या सही हो जाएगा? उम्मीद है आप लोगों ने आंसर कर लिया होगा। अधोगामी सिद्धांत को निम्नलिखित में से किस उदाहरण में दर्शाया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, शिशु पहले धड़ और फिर अपने हाथ और पैर हिलाना सीखते हैं। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री किया था उनका सबका हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आपको एक से दो क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए फटाफट हम लोग इसका आंसर करने की कोशिश करते हैं। लिखा है, देखिए कथन क्या लिखा है। कथन दिया गया है कि आर्थिक रूप से कमजोर आय वाले परिवार के बच्चों का बचपन उच्च आय वाले परिवारों के बच्चों की तुलना में बहुत अलग होता है। इसका जो कारण दिया गया है वो दिया गया है, अलग-अलग संस्कृतियों में बच्चों द्वारा बचपन का काल अलग-अलग अनुभव किया जाता है। सही विकल्प को चुनना है, इन चार में से आपको बताना है कौन सा सही विकल्प है। पहला लिखा है ए और आर दोनों सही हैं और आर सही व्याख्या करता है ए की। दूसरा लिखा है ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर सही व्याख्या नहीं है ए की। तीसरा ऑप्शन लिखा है ए सही है लेकिन आर गलत है। चौथा ऑप्शन है ए और आर दोनों गलत हैं। तो बताइए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। ये क्वेश्चन अधिकतर लोगों के गलत होते हैं, जबकि कैसे होते हैं, बहुत ही आसान होते हैं। आपको यहाँ पे देखिए इसी में आंसर दिया गया। जो आपका कथन है वो क्या लिखा है कि आर्थिक रूप से कमजोर आय वाले परिवार के बच्चों का बचपन उच्च आय वाले परिवार के बच्चों की तुलना में बहुत अलग होता है। तो ये बिल्कुल सही बात है, आपको पढ़ने में भी लग रही होगी, आपने फील भी किया होगा, देखा भी होगा अपनी आंखों से। कारण दिया गया था कि अलग-अलग संस्कृतियों में बच्चों द्वारा बचपन काल अलग-अलग अनुभव किया जाता है। बिल्कुल सही है, अभी हम लोग इसी चीज़ पे बात कर रहे थे। तो ए और आर दोनों सही हैं, आर सही व्याख्या करता है ए की। ऑप्शन नंबर वन जो है आपका बिल्कुल सही है। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन किया था उनका सबका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन के ऊपर। लिखा है बेहतर एथलेटिक यानी कि शारीरिक क्षमताएं नियमों के साथ खेलों में भागीदारी, तार्किक विचार प्रक्रियाएं जो ठोस अनुभवों के आसपास केंद्रित होती हैं, वे किस अवधि के लक्षण हैं? पहला है शैशवावस्था, दूसरा है प्रारंभिक बचपन, तीसरा ऑप्शन है मध्य बचपन और जबकि चौथा ऑप्शन है किशोरा अवस्था। तो आंसर आप लोगों को करना है क्वेश्चन नंबर तीन के लिए। सभी लोग आंसर कीजिएगा क्वेश्चन नंबर तीन का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। सारे के सारे वही क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में बनने की प्रबल संभावना रखते हैं। और अगर क्लास अच्छी लग रही हो तो शेयर कीजिएगा अपने साथियों के पास में। चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है। क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, मध्य बचपन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, लिखा है निम्नलिखित में से सामाजिकरण के द्वितीय कारक कौन से हैं? क्या वो किताब और पत्रिकाएं हैं, क्या निकट परिवार हैं, मीडिया है या फिर स्कूल है? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई सारे लोग इसमें फंस जाएंगे। निम्नलिखित में से सामाजिकरण के द्वितीय कारण पूछा गया है, तो फटाफट आंसर करिएगा द्वितीय कारक कौन कौन से हैं इन चार ऑप्शनों में से। तो हमें पता है कि प्रथम में परिवार आता है, बाकी किताब पत्रिकाएं मीडिया और स्कूल ये सब किस में आते हैं, द्वितीय में आते हैं। तो पहला, तीसरा और चौथा जहाँ पर भी होगा वही इसका सही आंसर हो जाएगा। तो पहला, तीसरा और चौथा ऑप्शन नंबर थ्री में हमें देखने को मिल रहा है, तो यही इसका सही और सटीक आंसर रहने वाला है। किताब और पत्रिकाएं, मीडिया और स्कूल ये सब क्या हैं, सामाजिकरण के द्वितीय कारक हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, लिखा है पियाजे के अनुसार आनुवांशिक रूप से क्रमादेशित जैविक परिवर्तनों का होना क्या कहलाता है? संतुलन, अनुकूलन, परिपक्वता या फिर सामाजिक प्रसारण। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, उम्मीद है सभी लोग इसका आंसर कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा। पियाजे के अनुसार आनुवांशिक रूप से क्रमादेशित जैविक परिवर्तनों का होना कहलाता है परिपक्वता। क्या कहलाता है? परिपक्वता कहलाता है। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही आंसर है क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए। आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स, सभी लोग पढ़िए और इसका सही आंसर करने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन है जीन पियाजे द्वारा प्रस्तावित और उसकी विशेषताओं के सही सुमेलित युग्म का चयन कीजिए। पहला है संवादी चालक अवस्था, उसके बाद में है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, फिर है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था लेकिन अमूर्त नहीं, चौथा है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था मानसिक रूप से करने में अक्षम। और इस तरफ आपको क्या करना है, सही उसका मिलान करना है। तो बताइए क्या इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः के लिए आपको आंसर करना है। तो क्वेश्चन नंबर छः के लिए यहाँ पे जो सही है वह है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था लेकिन अमूर्त नहीं, संचालन क्रियाएं कर पाते हैं। तो ये जो है सही इसका मिलान है, थ्री जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, लिखा है बच्चे का अपने आप से बात करना क्या कहलाता है? उनको अहम केंद्रता का घोतक है वो, या फिर उसकी सोच को विनियमित करने में उनकी मदद करता है, उनके मनोविज्ञान और भाषा विकास में बाधा डालता है, या फिर गंभीर व्यवहार संबंधी समस्याओं का पहचान करता है। तो क्वेश्चन नंबर सात के लिए आप लोगों को आंसर करना है, बच्चे का अपने आप से बात करना क्या कहलाता है।
तो ये कहलाता है उनकी सोच को विनियमित करने में उनकी मदद करना। तो ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है क्वेश्चन नंबर सात के लिए। इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको जरूर देखने को मिलने वाले हैं, तो क्लास में अंतिम तक बने रहिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, लिखा है लेव वाइगोत्स्की द्वारा निम्नलिखित में से किस शैक्षणिक सिद्धांत की वकालत नहीं की जाएगी। पहला ऑप्शन है इनाम और दंड का उपयोग, दूसरा है सामाजिक संपर्क को बढ़ावा देना, तीसरा ऑप्शन है सहकारी शिक्षा का प्रयोग, जबकि चौथा ऑप्शन है बच्चों को सांस्कृतिक साधनों का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहन देना। तो बताइए इन चारों में से कौन सा ऑप्शन आपके हिसाब से बिल्कुल सही है। तो क्वेश्चन नंबर नौ के लिए ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही है। वाइगोत्स्की द्वारा निम्नलिखित में से शैक्षणिक सिद्धांत की वकालत नहीं की जाएगी इनाम और दंड का उपयोग में। तो ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्नलिखित में से कौन बाल केंद्रित कक्षा को नहीं दर्शाता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और कई बार आपके एग्जाम में बन चुका है। ऑप्शन लिखे हैं गतिविधियों के अनुसार बैठने की व्यवस्था में परिवर्तन, दूसरा ऑप्शन है बच्चों की प्रगति गुणात्मक रूप से और विकास के सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए रिपोर्ट की जाती है, तीसरा ऑप्शन है शिक्षक पाठ्य पुस्तक पढ़ता है और छात्रों की नकल करने के लिए ब्लैक बोर्ड पर उत्तर लिखता है, चौथा ऑप्शन है बच्चे जो कर रहे हैं उसमें तल्लीन हैं। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन नंबर थ्री, शिक्षक पाठ्य पुस्तक पढ़ता है और बच्चों की नकल करने के लिए ब्लैक बोर्ड पर उत्तर लिखता है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री किया था उनका सबका बिल्कुल सही माना जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत में सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने के चरण की विशेषता है। पहला ऑप्शन है पारस्परिकता की समझ, दूसरा ऑप्शन है अधिकार का डर और सजा से बचना, जबकि तीसरा ऑप्शन है दूसरों का स्नेह और अनुमोदन प्राप्त करना, चौथा ऑप्शन है कानूनों को बनाए रखना समाज के प्रत्येक सदस्य का व्यक्तिगत कर्तव्य है। तो आपको बताना है कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत में सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने के चरण की विशेषता इनमें से कौन सी है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह के लिए ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही है। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर फोर किया था उनका सबका बिल्कुल सही आंसर माना जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह, लिखा है हावर्ड गार्डनर के अनुसार बुद्धि एक इकाई है, बुद्धि के कई अलग अलग प्रकार हैं, बौद्धिक लक्षणों को तीन आयामों, संचालन सामग्री और उत्पादों में वर्गीकृत किया जा सकता है। कि चौथा ऑप्शन है बुद्धि में एक सामान्य कारक है और कुछ विशिष्ट कारक होते हैं। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, उम्मीद है आप लोगों ने इसका आंसर भी कर ही लिया होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, बुद्धि के कई अलग अलग प्रकार हैं। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू कर लिया उनका सबका बिल्कुल सही हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, जेंडर तटस्थ भाषा का प्रयोग व जेंडर के एक सामाजिक संरचना होने पर चर्चा करने से क्या लिखा है, जेंडर भेदभाव को बढ़ावा मिलेगा, जेंडर पक्षपात सुदृढ़ होंगे, जेंडर अनुपालन का प्रोत्साहन होगा या फिर जेंडर रूढ़िवादिता को चुनौती मिलेगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर जो है वह है ऑप्शन नंबर फोर, जेंडर रूढ़िवादिता को चुनौती मिलेगी। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर फोर कर लिया था उनका सबका बिल्कुल सही आंसर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है आपके सामने, विविध पृष्ठभूमि के बच्चों को सीखने की सुविधा के लिए शिक्षक द्वारा डॉट डॉट का पालन किया जाना चाहिए। पहला है मानकीकृत पाठ्यक्रम, दूसरा है पाठ्य पुस्तक केंद्रित शिक्षा शास्त्र, तीसरा ऑप्शन है विभेदित निर्देशात्मक शैलियाँ, कि चौथा ऑप्शन है योगात्मक मूल्यांकन। तो क्वेश्चन नंबर चौदह के लिए जो बिल्कुल सही आंसर है वह है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, विभेदित निर्देशात्मक शैलियाँ। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री कर लिया था उनका सही हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बच्चों के मूल्यांकन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये याद रखना, पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है। पहला कथन है आपका, मूल्यांकन का प्रयोग सीखने को सुसाध्य करने के लिए किया जाना चाहिए तथा इसमें विविध कारकों को शामिल किया जाना चाहिए। दूसरा ऑप्शन है, मूल्यांकन हमेशा शिक्षण अधिगम से अलग गतिविधि के रूप में किया जाना चाहिए। तीसरा है, मूल्यांकन को शिक्षक को अपनी शिक्षा शास्त्रीय गतिविधियों पर मनन करने के लिए मौके देने चाहिए। क्योंकि चौथा ऑप्शन है, मूल्यांकन को संज्ञानात्मक, शारीरिक व मनोवैज्ञानिक क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए। आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। उम्मीद है आप लोगों ने आंसर कर लिया होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही है, मूल्यांकन हमेशा शिक्षण अधिगम से अलग गतिविधि के रूप में किया जाना चाहिए। तो आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहा जाएगा इसको। उम्मीद है आप लोगों ने इसका आंसर कर लिया था पहले से ही। अब हम बात करते हैं कि आपको कहाँ से पढ़ाई करनी है, कहाँ से आपको हिमांशी मैम के फ्री नोट्स मिलने वाले हैं। तो आपके सामने है MASTER'S ADDA the learning app, इसको आप डॉउनलोड करेंगे गूगल प्ले स्टोर से। इस प्रकार का लोगो बन के आएगा। यहीं पर आपको मिलने वाले हैं फ्री नोट्स और आपको फ्री में एन सी ई आर टी की किताब मिलने वाली है। और जिनको पेड नोट्स बाय करने हैं C D P, S S T का और हिंदी का, evs का, वो सभी आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो आप लोग ज़रूर इस ऐप को डॉउनलोड कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको फ्री में भी बहुत कुछ मिलने वाला है। तो चलिए आप लोगों को मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।